नमस्कार, जय मिथिला, जय बिहार। मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मजे में होंगे। आज का जो हमारा वीडियो है वो अंग्रेजी अल्फाबेट की जो I नाम वाले जातक हैं, जैसे इंदु, इंद्र कमल या इसके अलावा ऐसे और बहुत लोग हैं जिनका नाम आई अक्षर से शुरू होता है, तो इनका जो आने वाला समय है यानी कि 2023 इनके लिए कैसा रहेगा, आने वाले वर्ष में इनके जीवन में क्या-क्या बदलाव होगा, इनको क्या फायदा होगा, क्या नुकसान होगा, और भी बहुत बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का एक अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी सुने और आजमाए, आपका जो आने वाला समय है वो अच्छा हो जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं आपके कैरियर के बारे में। मित्रों, कैरियर के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। आने वाले वर्ष में आपके कैरियर के क्षेत्र में आपकी उन्नति बहुत ज़्यादा होगी, आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी। आप में से जो भी लोग अब तक बेरोजगार हैं या आपकी जो नौकरी है वो छूट गई है, आप नौकरी की तलाश में हैं, तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें। 2023 में अगर आप नौकरी की तलाश करते हैं तो आपकी नौकरी लगेगी और नौकरी बहुत अच्छी लगेगी और आपका जो आने वाला समय है वो बदल जाएगा। अगर आप नौकरी पहले से करते हैं और आने वाले वर्ष में अगर आप नौकरी स्विच करना चाहते हैं, नौकरी बदलना चाहते हैं, तो नौकरी बदलने के दृष्टिकोण से भी आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। और अगर आप जहां नौकरी करते हैं वहीं पर काम कर रहे हैं तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आपके पद में उन्नति होगी, आपकी जो सैलरी है, जो आपका तनख्वाह है, उसके बढ़ने की संभावना भी बहुत ज़्यादा रहेगी। और आपके जो सीनियर हैं, जो आपके सहकर्मी हैं, जो आपके कर्मचारी हैं, उनका सपोर्ट भी आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और इस कारण से आपके करियर के क्षेत्र में आपकी उन्नति बहुत ज़्यादा होगी। आप में से जो भी लोग व्यापारी हैं, व्यापार करते हैं, खुद का काम करते हैं, तो आप भी चिंता बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आने वाले वक्त में आपके व्यापार के क्षेत्र में भी आपके भाग्य का सपोर्ट, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले वर्ष में अगर अपने व्यापार में आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, तो आपके सफल होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। वैसे अगर आपके प्रेम संबंध की बात की जाए, आपके लव लाइफ की बात की जाए, तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। जो आपका प्रेम संबंध है वो आने वाले वर्ष में बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल, ये चार महीना आपके प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा बेहतर होगा और इन चार महीनों में आपका प्रेम संबंध एकदम परवान चढ़ेगा और आपके भाग्य का सपोर्ट भी आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा।
आप में से जो भी लोग आने वाले वर्ष में प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो प्रेम विवाह करने के दृष्टिकोण से भी आपका समय आपके पक्ष में है। अगर सब कुछ आपके पक्ष में रहे तो आप शादी कर सकते हैं, आपका संबंध बहुत ज्यादा बेहतर रहेगा। मित्रों, अगर आपके धन संपत्ति की बात की जाए तो पैसों के दृष्टिकोण से भी आपका समय एवरेज में ठीक रहेगा, लेकिन उतार चढ़ाव बहुत ज्यादा रहेगी। आपका जो खर्च है वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा और फिजूल खर्ची के बढ़ने के कारण कभी-कभी आपको आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ेगा। आने वाले वर्ष में अगर अपने फिजूल खर्ची पर, अपने फालतू के खर्चों पर आप कंट्रोल कर लेते हैं, काबू कर लेते हैं, तो आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर हो जाएगा। मित्रों, आने वाले वर्ष में यात्रा के ऊपर में, घूमने फिरने के ऊपर में आपका पैसा बहुत ज्यादा खर्च होने वाला है, तो अपने फिजूल खर्ची पर आप ध्यान दें, आपका आर्थिक जीवन बहुत ज्यादा मजबूत हो जाएगा। वैसे अगर आपके पारिवारिक जीवन की बात की जाए तो पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर और शानदार होगा। आपके घर वालों के साथ में आपका संबंध बहुत ज्यादा बेहतर होगा और घर के सभी लोग आपका सपोर्ट करेंगे और अपने घर वालों का सपोर्ट भी आपको करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले वर्ष में आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज्यादा अच्छा और मजबूत होगा। मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले वर्ष में आपको कौन सा उपाय करना चाहिए। तो उपाय बहुत ज्यादा सामान्य है। आपको प्रतिदिन कम से कम 5 माला एक मंत्र है, ओम सुं शुक्राय नमः, ओम सुं शुक्राय नमः। इस मंत्र का जप कम से कम 5 माला आपको रोज जप करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर और शानदार हो जाएगा और आपके जीवन में कोई भी परेशानी बिल्कुल भी नहीं आएगी। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, साथ में Astro 4 you को आपने सब्सक्राइब अवश्य कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हनुमान आप कमेंट कर दें। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।